Hello everyone, so my name is Kuldeep Singh Rathod and welcome in post GATE guidance series. So guys, आप लोगों को मैं बता दूं कि आप लोगों के लिए कंप्लीट एक पोस्ट ग्रेड गाइडेंस सीरीज चल रही है, जिसमें मैं आपको GATE Score से लेके कट ऑफ से लेके प्लेसमेंट से लेके इंपॉर्टेंट ब्रांचेस से लेके हर एक चीज़ आपका एक स्ट्रक्चर मैनर में कवर कर रहा हूँ। और ये पोस्ट ग्रेड गाइडेंस की एक प्लेलिस्ट भी आपको मिल जाएगी जिसमें आप सारे के सारे जो इन्फॉर्मेशन है उसको देख सकते हो। ये इन्फॉर्मेशन के बिहाफ पर आप डिसीजन ले पाओगे कि आपके लिए कौन सी बेस्ट कोर्सेज हो सकते हैं, उनमें आप अप्लाई कर सकते हो as per your GATE score. So guys, IIT Bhubaneswar के ऊपर मैंने एक डिटेल वीडियो बना दिया था जिसमें iit bhubaneshwar का फॉर्म कैसे भरना है, उसका क्या प्रोसेस होगा, उसमें क्या क्या डिटेल्स आपको रिक्वायर्ड है, सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बता दी थी। उसके बाद मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि आपको मैं GATE Score कितना रिक्वायर्ड होगा iit bhubaneshwar के लिए, उस पर भी वीडियो लेके आऊँगा। तो आज की इस वीडियो में हम iit bhubaneshwar की GATE इस कट ऑफ के बारे में बात करेंगे। तो आपको मैंने बताया था कि mtech के बहुत सारे डिसिप्लिन होते हैं, जैसे यहाँ पे अगर आप देखेंगे क्लाइमेट साइंस एंड टेक्नोलॉजी के बारे में बात करो, कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग के बारे में बात करें, Electronics and Communication Engineering के बारे में बात करें, पावर सिस्टम की बात करें, सबके कट ऑफ लिखे हुए हैं। तो यहाँ पे इस टेबल में आपको क्या करना है, मैंने आपको देखने का प्रोसेस भी बताया कि आप किस तरीके से देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए, जनरल के लिए 400 GATE Score आपको रिक्वायर्ड है, ओबीसी के लिए 360 GATE Score रिक्वायर्ड है, एससी एसटी पीडब्ल्यूडी के लिए आपको 268 GATE रिक्वायर्ड है, कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग के लिए 550 रिक्वायर्ड है, और इसके बाद ओबीसी में 495 रिक्वायर्ड है, इसके बाद एससी एसटी पीडब्ल्यूडी में 368.5 रिक्वायर्ड है, उसके बाद Electronics and Communication Engineering में 500, उसके बाद ओबीसी में 450 और इसके बाद एस सी एस टी और पीडब्ल्यूडी में 335 का GATE Score रिक्वायर्ड है। तो गाइज ऐसे ही पावर सिस्टम और इंजीनियरिंग का डाटा आप देख सकते हैं। इसके अलावा आप पावर Electronics एंड ड्राइव ड्राइवर्स का डाटा देख सकते हैं, मैकेनिकल सिस्टम एंड डिज़ाइन का डाटा देख सकते हैं। इसके बाद थर्मल साइंस एंड इंजीनियरिंग की कट ऑफ भी आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है, मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियरिंग की कट ऑफ भी आपको यहाँ देखने को मिल रही है, इसके अलावा स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग की कट ऑफ भी आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो अब आपको क्या करना है गाइज, आपको देखना है कि आप कौन सी ब्रांच के स्टूडेंट हो। जैसे अगर आप मैकेनिकल के स्टूडेंट हो तो मैकेनिकल के स्टूडेंट को क्या करना है, आपको देखना है आपका GATE Score कितना है। जैसे फॉर एन एग्जाम्पल आपका GATE Score जो है वो अगर आ रहा है 700, तो 700 से कम GATE Score वाली जितनी भी ब्रांचेज आपको दिख रही है उसमें आप अप्लाई कर सकते हो एज पर your interest. तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे डिज़ाइन में मैकेनिकल एलिजिबल होगा आप अप्लाई कर दो, थर्मल साइंस में एलिजिबल होगा आप अप्लाई कर दो, मैन्युफैक्चरिंग में एलिजिबल होगा आप अप्लाई कर दो। ऐसे ही सेम इलेक्ट्रिकल Electronics के बच्चों के लिए होता है, ऐसे ही सिविल के बच्चों के लिए होता है। तो आप अगर इससे कम GATE Score यहाँ पे देखने को मिल रहा है आपके GATE Score से, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। इसके बाद अगर हम आगे बढ़े गाइस तो ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग के बारे में बात करें तो इसमें 610 कट ऑफ गया है सिविल के बच्चों के लिए। इन्वायरमेंटल भी सिविल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट ब्रांच है, वाटर रिसोर्स हो गया, जियोटेक हो गया, तो ये सिविल के एक इंपॉर्टेंट कोर्स है। उसके बाद मेटलर्जिकल एंड मटेरियल इंजीनियरिंग के बारे में अगर आप बात करोगे तो इनके ऊपर भी आपका GATE जो है वो किससे होना चाहिए, metallurgy and material engineering and science में होना चाहिए, या फिर आप मैकेनिकल से अगर GATE दे रहे हो तब भी आप एलिजिबल हो, प्रोडक्शन एंड इंजीनियरिंग से अगर आप GATE दे रहे हो तब भी इसमें एलिजिबल हो। इसकी कट ऑफ अगर आप देखेंगे तो आप शौक हो जाएंगे, 250 के आसपास लगभग जिनकी कट ऑफ क्लियर हुई है वो भी इसमें जाएंगे तो उनको ये ब्रांच मिल जाती है। उसके बाद अगर हम बात करें गाइस तो ये जो डाटा मैंने आपको बताया था ये 2021 का डाटा था।
22 में भी, 21 में भी ऑलमोस्ट ऐसा ही डाटा गया है, सारी ब्रांचेज में आपको यहाँ पे डाटा देखने को मिल रहा होगा। तो अगर आपका स्कोर इससे ज़्यादा है तो आप अप्लाई कर सकते हो। आप सबको पता होना चाहिए कि जो iit bhubaneshwar है वो न्यू iit की कैटेगरी में आता है। iit को हम थ्री कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। एक आपके होते हैं जो टॉप iit, जो काफ़ी ज़्यादा ओल्ड iit है, जिसमें iit दिल्ली आते हैं, iit मद्रास आते हैं, iit बॉम्बे आता है। उसके बाद आप मिड iit में आ जाओगे जिसमें iit गुवाहाटी आपको दिखेगा, iit BHU दिखेगा, कानपुर दिखेगा। उसके बाद आप नीचे और जो है न्यू iit में आओगे तो आपको भुवनेश्वर दिखेगा, धनबाद दिखेगा, गांधीनगर दिखेगा। तो इन कैटेगरी में कट ऑफ जो है काफ़ी वेरी करती है। तो जो जो बच्चों का GATE Score बहुत ही ज़्यादा अच्छा है तो वो टॉप iit में ट्राई करिए। जिन बच्चों का GATE Score थोड़ा बीच में आता है वो मिड वाले iit में ट्राई करिए, और जिन बच्चों का GATE Score थोड़ा सा एवरेज के आसपास है तो वो न्यू iit में ट्राई करेंगे तो उनको ईजिली ऑप्शंस मिल जाएंगे। यहाँ पे अगर हम बात करें गाइस तो सारी ब्रांचेस की कट ऑफ लिखी हुई है। यहाँ पे डिज़ाइन की आपको पता है कि कट ऑफ बहुत ही ज़्यादा हाई जाती है, 713 है। तो इस बार देखो हो क्या हो क्या रहा है कि इस बार काफ़ी कम GATE Score पे भी अच्छी रैंक्स आ रही है, तो इस बार थोड़ा कट ऑफ जो है कम हो जाएगा, इससे भी कम हो जाएगा। तो अगर इनकेस आपकी 690 के आसपास भी GATE Score आ रहा है, 680 के आसपास भी GATE Score आ रहा है, तो भी आप मैकेनिकल सिस्टम एंड डिज़ाइन में अप्लाई कर सकते हो। क्योंकि इस बार मैकेनिकल का बाकी ब्रांचेज का मैंने देखा है कि मार्क्स अच्छे होने, रैंक अच्छे होने के बावजूद भी GATE Score कम है, ठीक है। उसके बाद मैं गाइज आपको बता दूं कि आपको ये सारे के सारे वीडियोस फॉलो करने हैं। ऐसे ही मैं हर एक iits के ऊपर आपको कट ऑफ वीडियो दूंगा, ऐसे ही मैं हर एक iits का आपको प्रोसेस बताऊंगा। आप इस चैनल पे पोस्ट ग्रेड गाइडेंस की वीडियो देखो जिसमें पूरा एक्सप्लेन करता हूं मैं कि कैसे फॉर्म भरना है, कौन कौन से फेमस ब्रांचेज है, क्या फीस रहती है, क्या क्या और चीज़ें रहती है। तो हर एक इन्फॉर्मेशन आपको एक परफेक्ट वे में वहाँ पर मिलती है। आप इन वीडियोज़ को फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली आपके पोस्ट ग्रेड गाइडेंस के कोई भी डाउट नहीं रहेंगे। अगर फिर भी आपको लगता है कि आपके कोई डाउट बच जाते हैं जो कवर नहीं हो रहे हैं, कमेंट कर सकते हैं। उसके अलावा आप pw की ऐप पर जाके लाइव सेशन अटेंड कर सकते हैं, वहाँ पे सारे iits का लाइव डिस्कशन होता है, हर एक क्वेश्चन का आंसर कराया जाता है, तो आप उनमें क्वेश्चंस को रेस्पॉन्ड भी मिलेंगे, आपके आंसर्स भी मिलेंगे और आप अपनी सारे इशू, छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा इशू जो है वो रिजोल्व करवा सकते हैं। सो गाइज इसी के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।